हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. दोस्तों, प्राथमिक शिक्षक भर्ती की Cut-Off जारी कर दी गई है, देख सकते हैं आप यहाँ पर कार्यालय निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर। तो REET 2021 के आधार पर प्राइमरी लेवल यानी लेवल वन में साढ़े पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती होनी थी और उसका Cut-Off जारी कर दिया गया है। Cut-Off काफ़ी ज़्यादा गया है, आप देख सकते हैं। अनरिजर्व जनरल की जो Cut-Off गई है वो 130 गई है। तो 150 नंबर का रीट की परीक्षा होती है, उसमें से 130 Cut-Off गया है। और यहाँ पर दोस्तों पदों के सापेक्ष दो गुना अभ्यर्थियों को फिलहाल क्वालिफाई किया गया है। तो साढ़े पंद्रह हज़ार पद हैं लेवल वन में, तो इकतीस हज़ार छात्रों को शॉर्टलिस्ट किया गया है और तब Cut-Off 130 गया है अनरिजर्व का। तो Cut-Off काफ़ी ज़्यादा गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब इन अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, शॉर्टलिस्ट एक बार फिर से किया जाएगा, क्योंकि इकतीस हज़ार लोगों को तो नौकरी मिलेगी नहीं, साढ़े पंद्रह हज़ार को ही मिलेगी। तो इनमें से अब जितने लोग पहुंचेंगे काउंसलिंग के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो उनका डेटा ले लिया जाएगा और उसके बाद फिर फाइनल Cut-Off जारी किया जाएगा। तो Cut-Off जो अंतिम होगा वो इससे भी ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि साढ़े पंद्रह हज़ार ही सीटें हैं और ऐसा तो है नहीं कि साढ़े पंद्रह हज़ार ही जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। जब इकतीस हज़ार की सूची जारी हुई है तो बहुत सारे लोग जाएंगे काउंसलिंग में, क्योंकि अभी तो जल्दी इसकी परीक्षाएं हुई हैं, तो इतना जल्दी कितने लोगों को और जगहों पर नौकरी मिल गया होगा। तो Cut-Off आप यहाँ पर देख सकते हैं, जनरल का 130 Cut-Off गया है, बाकी चीज़ें डिटेल में दी गई हैं। EWS जनरल और फीमेल का 124 है Cut-Off, OBC जनरल और फीमेल 127 है। तो इस तरह से आप पूरा Cut-Off इसमें देख सकते हैं। तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। बस आपको क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है, क्रॉप करना है और बस पाँच सेकंड में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो अब पूछो अनलिमिटेड सवाल कभी भी और कहीं भी, चाहे आपका सवाल छठी से लेकर बारहवीं तक के हों, IIT-JEE NEET का हो या CBSE board, UP board, Rajasthan या किसी अन्य State Board का हो। साथ ही साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी और साइंस के सभी सवालों के जवाब यहाँ पर मिल जाएंगे। और यहाँ पर नौवीं से बारहवीं और IIT-JEE NEET की ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं और लगभग सभी स्टेट के जो टॉपर हैं यहीं से पढ़ाई कर रहे हैं। तो इंस्टॉल कर लीजिए Doubtnut app, link description box में दिया गया है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि REET 2021 के आधार पर लगभग साढ़े पंद्रह हज़ार पदों पर जो भर्ती प्रक्रिया है वो जारी रहेगी। REET 2021 लेवल टू का एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था, लेकिन लेवल वन की परीक्षा कैंसिल नहीं हुई थी और ये भर्ती प्रक्रिया जल्द पूरी होगी और मार्च लास्ट तक ही इन चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र भी दे दिया जाएगा। राजस्थान सरकार ने कुल बासठ हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का ऐलान किया है, जिसमें साढ़े पंद्रह हज़ार REET 2021 लेवल वन के आधार पर भर्ती होने जा रही है और REET 2021 इसमें अब अलग से दूसरी कोई परीक्षा नहीं कराई जाएगी। इन अभ्यर्थियों का रीट नंबर के आधार पर ही चयन हो जाएगा। तो कुल बासठ हज़ार पदों में से साढ़े पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती हो जाएगी। बच गए लगभग साढ़े छियालीस हज़ार पद, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इस साढ़े छियालीस हज़ार पदों के लिए REET 2022 का आयोजन होने जा रहा है। इसका भी ऐलान राजस्थान के शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने कर दिया है और ये परीक्षा 23 और 24 जुलाई को होगा। तो REET 2022 का एग्ज़ाम 23 और 24 जुलाई को होगा। इसका नोटिफिकेशन मार्च में ही आ जाएगा और इसके लिए आवेदन होंगे। ये आपका REET 2021 में नहीं हो पाया या आपने यहाँ पर आवेदन नहीं किया था या लेवल टू में आपने आवेदन किया था, वो परीक्षा कैंसिल हो गई, तो दोबारा से रीट होने जा रहा है और इसमें सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। रीट में अदर स्टेट वाले अभ्यर्थी भी एलिजिबल होते हैं। तो अनरिजर्व सीटों पर आप किसी भी राज्य के रहने वाले हों, आप राजस्थान में फाइट कर सकते हैं। साथ ही साथ REET 2022 के बाद एक और भी शिक्षक भर्ती की परीक्षा कराई जाएगी, जैसा कि जानकारी यहाँ पर दिया गया है। जो भी रीट में न्यूनतम प्राप्तांक को प्राप्त करेगा, ऐसे अभ्यर्थियों को पुनः परीक्षा देना होगा, एक और परीक्षा का आयोजन कराया जाएगा। लेकिन REET 2021 में जो साढ़े पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती हो रही है वो डायरेक्टली भर्ती रीट के आधार पर ही हो जाएगी। लेकिन अब रीट में एक और एग्ज़ाम भी देखने को मिलने वाला है। तो Cut-Off ज़्यादा चला गया है REET 2021 में और सामान्य वर्ग का Cut-Off तो काफ़ी ज़्यादा गया है, क्योंकि उसमें अदर स्टेट वाले भी छात्र शामिल हैं। और REET 2022 के बाद एक और परीक्षा होगी, तो REET 2022 का Cut-Off ज़्यादा नहीं रहेगा। जो मिनिमम पासिंग मार्क्स है, जो अभ्यर्थी उसे पा लेंगे वो अगली परीक्षा के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो ये था दोस्तों आज के वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.